आज का अमारा टॉपिक है पोस्ट नियो पिंटरेस्ट पे इंस टूश लैक चनल तो पिंटरेस्ट में जब भी हम कोई नई पिन क्रिएट करते हैं तो हम चाहते हैं कि आटमेटिकली एक मैसेज़ स्लैक के चैनल पर चला है हमारी टीम को अपडेट करने के लिए तो इस पूरी process को हम automate कर सकते हैं public connect की मदद से Pinterest और Slack के बीच में एक connection बिल्ट करके है जिसमें हमारा trigger होगा कोई नई pin create होना Pinterest पे और हमारा action होगा automatically एक channel message चले जाना Slack पे तो आईए देखते हैं मेरे screen पे कैसे मैं पूरा automation बना रहूँ जैसा कि अब देख सकते हैं यह है मेरे Pinterest का account और यहाँ पर हमने एक board create करके रखा है जिसको हमने नाम दिया है new board का अब हम चाहते हैं कि जब इस particular board में हम कोई नई pin add करें तो automatically Slack के channel में एक message चले जा हमारी team को notify करने के लिए कि हमने Pinterest में कोई नई pin add करी है तो इस पूरी process को हम automate कर सकते हैं पैबली connect की मदद से Pinterest और Slack के बीच में एक connection बिल्ट करके जैसी Pinterest में हम इस particular board में कोई नई pin add करें तो automatically same details का use करके Slack के channel पे एक message चले जा हमारी team को notify करने के लिए चलते हैं new tab पे और आप देख सकते हैं यह है पैबली connect का landing page पैबली एक बहुत ही amazing software है जो आप multiple applications को connect यह integrate कर सकते हैं अगर आप नई user है तो जाएए sign up for free पे जो आप को हर मेरे में लेंगे free task ऐसे automation create करने के लिए अगर आप existing user हैं तो click करें sign in पे और sign in पे click करती हमारे सामने आएंगी पैबली की 5 bin applications आज हमको यूज करना है पैबली connect का क्योंकि हमको एक connection बिल्ट करना है slack और pinterest के बीच में इसनी हम जाएंगे पैबली connect पे और click करेंगे access now पे access now पे click करते हमारे सामने open होगा पैबली connect का dashboard और हमको click करना है create workflow पे create workflow पे click करते हमारे सामने एक dialogue box appear होगा जहां मैं इस workflow को एक नाम देना है तो मैं ऐसे नाम दूँगा post new Pinterest pins to slack channels click करेंगे हम create पे और create पे click करते हमारे सामने open होगी यह दो important windows इनको हम कहता है trigger and action basically जो हमारा पूरा automation है वो इन दोने principles या concepts पर ही based होता है इनकी definition की बात करें तो trigger कहता है when this happened मतलब जब ऐसा हो तो action कहता है do this मतलब ऐसा कर दो तो आज क्या हमारी trigger application क्या होगी आज क्या हमारी trigger application होगी Pinterest Pinterest हम यह से करेंगे select और trigger event पे हमको select करना है new pin इसका मतलब Pinterest के इस particular board पे जैसे हमको नहीं pin add करेंगे तो हमारे जो वर्क टोकर trigger है वो run करने लगे और इसकी सारी details पैब्ली कनेट के पास capture कर ले इसलिए हमने आप चूज करेंगे ट्रिगर event new pin click करेंगे हम connect पे और पैब्ली कनेट को connect करेंगे Pinterest के account से जाना हमको add connection पे connect with Pinterest और इसके बाद हमको देनी है access पैब्ली कनेट को हमारे Pinterest के अकाउंट से connect करने के लिए तो क्लिक करूंगा में give access पे और देखिए हमारा authorization हमें successful हो चुका है इसका मतलब जो हमारा Pinterest का अकाउंट है वो पैब्ली कनेट से connect हो चुका है इसके बाद हमको आप चूज करना है हमारा बोड तो देखिए हाप हमने जित्ते भी बोड क्रेट करेंगे हमारे Pinterest का अकाउंट पे वह आपको पैब्ली कनेट पे शो हो रहे करते हैं कुछ पिंस तो देखिए हाप हमको लिखा रहा है find some ideas for this board तो इसको करते हैं open और यहां से हम एड करते हैं कोई नहीं पिन देखिए मारी जी मैं को यह प्लस बटन पे क्लिक करूँगा वापिस बैक पे क्लिक करूँगा देखिए यहाप हमने कर दिया एड हमारे Pinterest के अकाउंट पर चलता है पैबली करेक्ट पर क्लिक करते सेवेंट सेंटेस्ट रेक्वेस्ट पर तो देखिए यहां पर हमको API रिस्पोंस रिसीव हो चुका है जैसी मैंने Pinterest पे कोई नई पिन एंड का रही तो उसका पूरी डीटेल्स है वो पैबली करेक्ट के पास यह पर क कैप्चर हो चुकी है इसका मतलब जो हमारा फर्स स्टेप ऑफ इंटीग्रिशन है वो वर्क कर रहा है हमने Pinterest और पैबली करेक्ट के बीच में एक ऐसा कनेक्शन बिल्ट कर दिया है कि जैसे Pinterest पे कोई नई पेन एड होगी तो जिसको डीटेल्स है वो पैबली करेक्ट के पा पारे होने वाली एक्शन स्टेप तो एक्शन स्टेप पर हमको चूज करना है स्लैक इसका मतलब कैसे Pinterest पर कोई नई पीन एड होती है तो हम स्लैक पर हमारी टीम मेंबर्स को करना चाहते है अपडेट इसलिए हम आपे चूज करेंगे स्लैक हमारी एप्लीकेशन और एक्शन यहां पर क्यों लिखा रहा है टोकन टाइप अपसोच रहे होंगे के टोकन टाइप पर हमको यहां पर क्या टाइप करना तो चैनल मेसेच विद इमेज तो आज हमको क्या करना है। News चेहनल मैसेज भीजना है उसमें हम कर रहे हैं उसमेंज भी मतलब टोकंड़नम कृरें ऊचुजञ चूट होज सबसे पहले हम पर चूज करना हमारा चैनल तो चलते हैं मेär चैनल क्रेट करकर रखाए जिसको में और नाम दिया है, जन्नरल चैनल के नाम से, अब हम चाहते हैं, कि इस पैटिकुलर चैनल पर हमारी टीम को अबडेट करें, कि जैसे पेंटरस पो नहीं पेन एड होती है, तो इस पैटिकुलर चैनल पर ऐटमेटीक लिए है, उस मेसेज हमको अमठीकिल से ब्हें से लिटक यहां पर क्लिक करूँगा, यहां पर हम एक मेसेज टाइप करा है, अब पिन हैस बिन एड़ेट तु दी पोर्ट, इसके बाद आता हमारे जो पिन हमने एड़ किया है, उसका टाइटल, तो यहां पर हम यूज करेंगे, अब आप सोच रहोंगे कि मैपिंग का मतलब क्या होता यहां पर क्लिक करूँगा, तो यहां पर लिखा है, इंसर्ट डीटा फ्रॉम प्रिवेश स्टेप, और पिंट्रेस जो कि हमारे ट्रिगर एप्लिकेशन थी, वह आपको यहां पर शोग हो रही होगी, इसके ड्रॉप दाउन पर हम क्लिक करेंगे, तो यहां पर हमको पूरा यहां पर लिख स्टेप्ट, कर देंगे और इसक्रिप्शाल का हमारे मेश कुछ का निये, बर लूब यहां पर मैंने टाइप किया है, और बाकी का जो पार्ट है, महां पर मैंने यूज किया है, मैपिंग का, मैं आपको बता दू, मैपिंग इसलिए बहुत ज़रूरी प्रोसेस होती है, क्योंकि जब भी वर्फ्लो रन करेगा, तो यह जो डेटा हमने मैप किया है, यह आटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चीज, और बाकी का जो भी पार्ट हमने मैंटोले टाइप किया है, यह हमिशा रहेगा स्टैटिक, तो क्योंकि मैसेज जो हमको स्लेक चनल पर भीज़ना हमारे टीम को, उस पर आप पेन हैज बने टीम यह हमेशा रहेगा स्टैटिक, पर जो टाइटल है और जो डिस्क्रिप्शन है, वो अलग-अलग जैसे की कोई नई पेन एड होगी हमारे पिंटरेस के अकाउंट पर, तो वो यहाँ पर हो जाएगी, अपडेट वो भी आटोमेटिकली, इसलिए मैपिंग का यूज करना होता है जरूरी, फिर आता हमारा इमेज URL, इस पर हम करतेंगे मैपिंग, वापिस पिंटरेस के ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है, और यहांसे हम मैप करतेंगे, हमारी इमेज का URL, यह हमारी इमेज का URL, यहांसे कर दिया यह मैप, फिर आता हमारा, image All Tags, bot name, bot icon, तो यह सारी जो फील्ड है, यह मैंन्टरी फील्ड नहीं है, इसलिए, हम इसको छोड़ाएंगे blank, अब सिंप्ली मैं जैसे क्लिक करूंगा सेवेंट सेंटेस्ट रिकेस्ट पे तो अब देखिए अगा चनल पर इस पर्टीकुरा चनल पर आटोमेटिकली एक मेसेज आ जाएगा ताकि हमरी टीम हो जाए नोटिफाइए कि हमने पिंटरेस्ट पर कोई नई पिंट करी है एड त इसका मतलब स्लैक के चैनल पर आटोमेटिकली एक मेसेज चला गया होगा क्योंकि हमको जो एपार रिस्पॉंस बता रहा है वह बता रहा है पॉजिटेव एपार इस पांश चलते चैनल पर और देखिया ऑटोमेटिकली यहां पर पैबली करेंट के विदाच से एक मैसेज आ चुका है आप इन हैस बिन एडिट टू दी बोड न्यू यह बूलेटिन बोड आइडियास फिर आता हमारा डिस्क्रिप्शन प्लीज है वालोग और यह जो पिन हमने एड करी थी उसका इमेज इसका मतलब जो आटोमेशन हमने पैबली करेंट पर बनाया था वह वह कर र तो हर दस प्रेट पर जो हमारे वर्फ्लू का ट्रेगा रहे उस सारी इंफॉर्मेशन प्रिंटरेस से फैच करेगा और स्लैक पर भीज़ देगा एक चैनल मेसेज हमारी टीम को नोटिफाइक करने के लिए तो अगर आप भी इस वर्फ्लू का यूज़ करने चाहते हैं तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू